जी स्लाम उलेकम दोस्तों कैसे आप लोग अमीद करता हूँ आप सारे दोस्त बिल्कुल ठीक होंगे शरजील शोकत आपके खित्मन पे एक नई वीडियो के साथ फिर हाजर है जवेद मोटर्स के उपर आपको हम एक बार फिर लेके आए हैं जी यहाँ पे जो गाड़ी हम आपको दिखाने लगाई है यह है जी टोटा सर्फ बड़ी शानदार बड़ी जबरस गाड़ी है यह 4x4 और बड़ी पसंद करते हैं आप लोग हम इसलिए कोशिच करते हैं कि आपको ज्यादा 4x4 दिखाएं जबेद मोटर जो हैं यह पिंडी बाइपस है जब गुजामाला में आप रावाली की तरफ आते हैं तो आपको लेफ्ट साइट पर मिल जाएंगे बड़ी जबरस यहाँ पे इनके पास कार क्लेक्शन है गाड़ियां मैं अगर आपको यहाँ पे दिखा सकूँ तो बहुत स सब्सक्राइब आपको बताएंगे इसा नहीं होगा कि हम आपको बताएं कुछ और हो कुछ तो चलें सबसे पहले आपको टायर दीखाता हूं चैरस दीखें माशाला बड़े ही शानदार हालत में देखें त्रंक यहां कि तो खोल दिखा देते हैं ले तो खोलने के लिए सबसे पहले आपको जिसτοपनी है उसको आपको खोलना पड़ता है अराम से क्योंकर पीछे سाथ गाड़ी है तो बाकि खोल टारड़ी तो लग जाते हम यह द्हां को उधसकर जाते हैं सारी की सारी सील्स असली हालत में औरिजिनल मजूद हैं बागी यहां पे आप देखें यहां पे यहां पे इसकी स्पेस यहां पे बहुत ज़्यादा होती है क्योंकि यह mostly गाड़ियां जो यूज की जाती है आफ रोड के लिए यूज की जाती है कि अंदर से गाड़ी की लुक क्या है क्या व्यू है क्या कंडिशन है गाड़ी जो है दोस्तों मैंने आपको पहले बताया कि दो से तीन पी स्टचिंग इसमें है जो चीजे हैं हम इन्शाला वो आपको ज़रूर बताते हैं दोर देखें जी दोर के सील्स आपके सामने हैं बिलकुल फ्रेश लूक है कहीं से सील्स खराब नहीं नज़र आएंगी निशाला और जो डोर के इंटीर है वो भी आपके सामने है नाइटी नाइन मॉडल है लेकिन फिल भी देखें आप इसकी हालत बहुत बहतर है तो चले मैं आपको उसका दिखा जिता हूँ जो इंटीर है वो आपको दिखाते हैं जी डैश बोर आपके सामने दोस्तों डैश बोर की कंडिशन आप देख सकते हैं बाकी एसी इसका बिलकुल ठीक हालत में है जो इ सानरूफ आप देख सकते हैं सानरूफ बिलकुल इसमें ठीक है सीट आपके सामने जी सीट देखें जरा सी भी आपको कहीं से खराब बिलकुल नहीं नजर आएंगी और मैं कोशिच करता हूँ कि आपको इसका बैकर रूम है वो भी दिखा देता हूँ देखें सीट बैठी पराना होने के बावजूद भी सीट बड़ी अच्छी हालत में मुझूद हैं तो चलें दोस्तों आपको दिखाते हैं इसका इंजन गाड़ी तो बाहर से बड़ी शांदार है इंजन देखते हैं जी इंजन कैसा है तो इंजन भी दोस्तों आपके सामने जी 2700 इंजन है इसका आपके सामने है जो बोनेट की सील्स अगर आपको दिखाएं तो बोनेट की सील्स भी बिल्कुल फिट हालत में है कोई इशू नहीं कोई मसलाम साहल बिल्कुल नजर नहीं आ रहा तो 275 यह पेट्रॉल है मैंने आपको पहले बिताया यह और इंजन भी बिल्कुल ठीक है ल दोस्तों गाड़ी को पसंद आती है आप इंट्रस्ट होते हैं तो आप इनको फौन करें स्क्रीन के पर इनका नंबर आ रहा है प्राइस में कमीपेशी इंशाल्ला हो जाएगी तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है अब अच्छी लगती है व्यूस आप माशाला अगली वीडियो में अगली वीडियो तो आपने अपना और अपने असपास दोस्रों का बहुत सा ख्यार रखना है अला निके बान